नमस्कार मित्रों, welcome to IAS saga history of India series में आज हमारा इलेवेंथ लेक्चर है। इस लेक्चर में हम Ashokan Inscriptions एंड उससे रिलेटेड Pillar Art के बारे में डिस्कस करेंगे। हम वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे जो UPSC के पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले Ashokan Inscriptions के बारे में बात करेंगे। Ashokan Inscription को आर्ट हिस्टोरियंस थ्री कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। पहले जो कैटेगरी है वो है रॉक एडिक्ट, सेकंड है पिलर एडिक्ट और तीसरे हैं केव एडिक्ट। यानी कि इन तीन प्रकार के ही हमें अशोका के एडिक्ट्स मिलते हैं। इसमें से जो रॉक एडिक्ट हैं वो अशोका की जो पर्सनल history है, यानी कि अशोका ने जो अपने लाइफ टाइम में या फिर एज अ किंग क्या-क्या उसके लाइफ में इवेंट्स हुए, इंपॉर्टेंट इवेंट्स जो उसकी लाइफ में हुए, उनको इन एडिक्ट्स के ऊपर उन्होंने इंस्क्राइब करवाया है। अब ये जो रॉक एडिक्ट्स हैं इनको टू टाइप्स के हैं। पहला है मेजर रॉक एडिक्ट और दूसरे है minor rock edict. Minor rock edict पुराने हैं, यानी कि पहले के हैं, और मेजर रॉक एडिक्ट बाद में लिखवाए गए हैं। माइनर रॉक एडिक्ट तीन हैं, rock edict one, rock edict two and rock edict three. कुछ कुछ जगह पर, कुछ लोकेशंस पे आपको रॉक एडिक्ट वन ही मिलेगा, कुछ कुछ जगह पर वन और टू दोनों मिल जाएंगे, कुछ जगह पे वन टू थ्री तीनों मिल जाएंगे। तो इस तरीके से ये सेट है one two three rock edict का, तो वो कहीं कुछ हर अलग-अलग जगह पर वो मिलता है। उसी प्रकार से मेजर रॉक एडिक्ट फोर्टीन है नंबर में, यानी कि जैसे कि मान लीजिए ये एक एडिक्ट है, मान लीजिए ये यहाँ पर ये सारनाथ है। अब सारनाथ पे जैसे कि मान लीजिए एक लाइन, दूसरा पैराग्राफ, तीसरा पैराग्राफ, चौथा, तो इस तरह के चौदह पैराग्राफ हैं। तो वो चौदह पैराग्राफ जो हैं वो मेजर रॉक एडिक्ट है। अब इन चौदह पैराग्राफ में से कोई भी एक पैराग्राफ या दो पैराग्राफ या पूरे पैराग्राफ जहाँ जहाँ मिलेंगे उनको हम मेजर रॉक एडिक्ट बोल देंगे। मेजर रॉक एडिक्ट इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये पूरी तरह से प्लान्ड और प्लान्ड है और इनको बिल्कुल स्टैंडर्डाइज तरीके से लिखा गया है। वहीं माइनर रॉक एडिक्ट जो है वो रैंडम है, वो कहीं रैंडम तरीके से उनको इंस्क्राइब करवाया गया है। सेकंड जो टाइप है वो है pillar edicts. Pillar edicts basically जो अशोकन पिलर्स हैं उनके ऊपर इनको इंस्क्राइब करवाया गया है। जो पिलर्स एडिक्ट्स हैं ये अशोका के जो रॉयल ऑर्डर्स हैं, यानी कि किंग के रूप में जो अशोका ने जो अपने टाइम पे जो ऑर्डर्स निकाले थे जनता के लिए या फिर ब्यूरोक्रेसी के लिए, उन सबको इनके ऊपर इंस्क्राइब किया गया है। अब इसमें से जो पिलर एडिक्ट है वो भी तीन प्रकार के हैं। पहला है major edict, major pillar edict, ये छः हैं, यानी कि छः का सेट है। कोई बस टोपारा जो है, दिल्ली टोपारा, वहां पर सात का सेट आता है, बाकी सब जगह छः का है। माइनर एडिक्ट जो है वो चार है, माइनर पिलर एडिक्ट चार है, उसमें से तीन तो स्कीजम एडिक्ट है। स्कीजम एडिक्ट मतलब जो बुद्धिज्म है उसमें जो डिवीज़न है उसके अपोज करने के लिए, उसके खिलाफ अशोक ने इंस्क्रिप्शंस लिखवाए हैं। और ये तीन इंस्क्रिप्शंस हैं, एक जैसे हैं, एक ही बात कही है, स्किज्म के लिए बोली है, परंतु थोड़े थोड़े वेरिएशंस के साथ सांची में, सारनाथ में और इलाहाबाद तीन इंस्क्रिप्शंस मिलते हैं। इसके अलावा हमें एक जो अशोक की पत-, पत्नी थी कौरव की, क्वीन कौरव की, उनका भी ए, ए, एक एडिक्ट मिलता है हमें इलाहाबाद, इलाहाबाद में, अदाबाद कोशाम पिलर बोलते हैं उसको हम। इसके अलावा दो कमेमोरेटिव इंस्क्रिप्शंस मिलते हैं अशोका के हमें, एक तो रुमनदई में और एक निगाली सागर में, ये दोनों की दोनों नेपाल में है, लुम्बिनी के पास में। कमेमोरेटिव इंस्क्रिप्शन मतलब अशोका जब, अ, लुम्बिनी गए थे तो उन्होंने वहाँ पर अपने आ-, आने के और बुद्धा के ला-, बुद्धा के स्थान को दर्शन करने की जो घटना है उसको उन्होंने कमेमोरेट करने के लिए ये पिलर इंस्क्रिप्शंस वहाँ पर स्थापित करवाए थे। इसके अलावा जो तीसरी कैटेगरी ऑफ एडिक्ट्स हैं वो है केव एडिक्ट। अशोका के हमें तीन केव एडिक्ट्स मिलते हैं टोटल, वो भी केवल और केवल बारह बार केव में, जो कि हमें बताते हैं कि अशोका ने आजीविका सेक्ट को ये जो केव है ये डोनेट की थी। हमने बाल-, पहले बात की है कि जो रोक या पिलर एडिक्ट्स हैं ये सेट ऑफ इंस्क्रिप्शंस हैं, मतलब फिक्स सेट है, चौदह जन, चौदह इंस्क्रिप्शंस का या फिर छः इंस्क्रिप्शंस का सेट है। अगर रो-, रोक में है तो चौदह इंस्क्रिप्शंस का और पिलर में है तो छः इंस्क्रिप्शंस का सेट है, जो कि अलग-अलग जगह पर थोड़े बहुत वेरिएशन के साथ मिलता है। जो ज़्यादातर जो इंस्क्रिप्शन है वो या तो प्राकृत लैंग्वेज में है और ब्राह्मी स्क्रिप्ट में है। Prakrit language, Brahmi script north west के अलावा बाकी सब इंडिया में ये दो ही चीज़ें यूज़ की गई है। परंतु यदि हम north west, north west of India में जाएं, जैसे कि मानसेरा यानी कि पाकिस्तान में ही है मानसेरा और शाहबाजगढ़ी, इन दोनों जगह पर जो इंस्क्रिप्शन है वो प्राकृत लैंग्वेज में तो है तो है, परंतु स्क्रिप्ट जो की, यूज़ की गई है वो है खारोशती। इसके बाद कुछ इंस्क्रिप्शंस हमें ग्रीक और अरमाइक में भी मिले हैं। हम देखेंगे जो सरे कोना कांधार का जो इंस्क्रिप्शन है वो हमें ग्रीक और अरमाइक दोनों में मिलता है, बाइलिंगुअल है वो, मतलब ग्रीक में जो लिखा है उसी का ही अरमाइक ट्रांस, ट्रांसलेशन भी वहाँ पर लिखा हुआ है। ये जो सरे कोने वाला इंस्क्रिप्शन है ये मेजर एडिक्ट है, और ये जो है जो वन से फोर्टीन वाले जो मे-, मेजर एडिक्ट है ना चौदह, उन्हीं का ही जो ग्रीक में ट्रांसलेशन है अरमाइक में ट्रांसलेशन वहाँ पर लिखा हुआ है। वहीं हम देखेंगे लगमान में माइनर रॉक एडिक्ट है जो कि अरमाइक इंस्क्रिप्शन, अरामाइक लैंग्वेज में उसको लिखवाया गया है। तक्षशिला में भी सेम टू सेम यही लगमान वाला ही अरामाइक में लिखवाया गया है। उसके अलावा हम देखें तो बाइलिंगुअल हमें प्राकृत और अरमाइक में मिलता है, ये भी माइनर रॉक एडिक्ट है कांधार में। जो मेजर रॉक एडिक्ट्स हैं वो ज़्यादातर हमें देखेंगे इस मैप में तो आपको बॉर्डर वाले एरिया में मिलेंगे। ये देखोगे आप, ये जो ये कांधार में है, गिरनार में है, सोपारा में है, सनती में है, येरागुदी में है, जोगाड़ा में है, धोली में है और इधर अपने कलसी में है, ये सब आपको बॉर्डर वाले एरिया में मिलेंगे। वहीं हम जो पिलर एडिक्ट्स हैं वो ज़्यादातर हमें नॉर्थ इंडिया में मिलते हैं, इंडो गैंजेटिक प्लेन में, इस वाले रीजन में हमें मिलते हैं पिलर एडिक्ट्स ज़्यादातर। वहीं माइनर एडिक्ट की बात करें तो माइनर एडिक्ट की जो ज़्यादातर जो डेंसिटी है वो साउथ इंडिया में है, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश वाले रीजन में। ऐसा नहीं कि नॉर्थ इंडिया में भी है, पर मेजर साउथ इंडिया में हमें देखने को मिलते हैं।
तीसरी चीज़ जो इंपॉर्टेंट है Ashokan Inscriptions की, जो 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 उस समय के जो मेजर ट्रेड रूट्स थे या फिर पिलग्रिमेज रूट्स थे, उन्हीं रूट्स के किनारे ये सब देखने, ये सब इंस्क्रिप्शंस इस्टेब्लिश या स्थापित किए गए थे। अब हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट मेजर रॉक एडिक्ट के बारे में समझने के लिए। ये मैंने लिखवाए हैं, अदरवाइज इतनी याद रखने की जरूरत नहीं, बस समझने के लिए। जैसे हम देखेंगे जो कांधार का इंस्क्रिप्शन है, जैसे चौदह चौदह जो मेजर रॉक एडिक्ट है वन से लेकर फोर्टीन तक के चौदह है, one two three four five चौदह। अब हम देखेंगे जो कांधार में जो मेजर रॉक एडिक्ट है वहाँ पर केवल हमें केवल और केवल ट्वेल्व और थर्टीन जो है एडिक्ट, मेजर रॉक एडिक्ट वही मिलते हैं, बाकी नहीं मिलते हैं। एक से ग्यारह भी नहीं मिलेंगे और चौदह भी नहीं मिलेगा। और जो बारह तेरह मिलता है ये भी ग्रीक लैंग्वेज में वहाँ पर मिलता है। शाहबाजगढ़ी में चौदह के चौदह मिलते हैं, मानसेरा में भी चौदह के चौदह मिलते हैं, कलसी में भी चौदह के चौदह मिलते हैं। इस तरीके से हमें ये जो सारे हैं एरागुदी तक, यहाँ पर चौदह के चौदह हमें इंस्क्रिप्शन मिलते हैं, एक से लेकर चौदह चौदह के मेजर रॉक जो एडिक्ट्स हैं वो मिलते हैं। धोली और जोगाड़ा में क्या हुआ कि जो वन से लेकर टेन तक के इंस्क्रिप्शन, तो जो मेजर इंस्क्रिप्शन है रॉक इंस्क्रिप्शन वो हमें मिलते हैं, उसके अलावा चौदहवां भी मिलता है, परंतु ग्यारहवा और तेरहवा, ग्यारह से लेकर ग्यारह, बारह और तेरह इसको रिप्लेस करके उनकी जगह एक सेपरेट से रॉक एडिक्ट वन और रॉक एडिक्ट टू लिख दिए गए हैं। वहीं सनत्ती में जोगाड़ा और धोली में सेम है, सेम टू सेम यहाँ पर। अब आप इसमें इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो रॉक मेजर रॉक एडिक्ट थर्टीन है, इसमें अशोक ने अपने कलिंगा वार का जिक्र किया है। ये जो मिलता है हमें इलेवन थर्टीन, जो इसका जो कांधार वर्जन है, यहाँ पर हमें जो कांधार वर्जन में जो मिलता है उसमें अशोका अपने कलिंगा के युद्ध के बारे में डिस्क्राइब करते हैं। तो यहाँ पर ये इंस्क्रिप्शन गायब है, जो धोली और जोगाड़ा दोनों कलिंगा में है और यहाँ पर वही इंस्क्रिप्शन गायब है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। सनत्ती जो है, जो कि वहाँ पर हमें ट्वेल्व और फोर्टीन ही मिलता है केवल, और उसके अलावा जो के सॉरी एडिक्ट नंबर थर्टीन है मेजर, उसकी जगह हमें कोई सेपरेट से नया एडिक्ट बना के यहाँ पर चिपका दिया गया है। तो इस तरीके से मेजर रॉक एडिक्ट इन जगह पे मिले हैं अभी तक खुदाई में, और सब जगह पे सारे सारे जो मेजर एडिक्ट है वो नहीं मिले हैं, कुछ कुछ जगह पे ही सारे मिले हैं और कुछ कुछ जगह पर सारे नहीं मिले, कुछ पार्ट्स में मिले हैं। इसके अलावा आप मेजर पिलर एडिक्ट की बात करें तो जो छः मेजर पिलर एडिक्ट है, जो छः सेट है, जो छः का सेट है, वो हमें इन जगह पर मिलता है। दिल्ली वाले में, इलाहाबाद वाले में, लोरिया अराराज में, लोरिया नंदगढ़ और रामपुरवा में। अब रामपुरवा में दो पिलर है, एक तो जो पिलर है जो बुल वाला पिलर है उस पर कोई इंस्क्रिप्शन नहीं, एक दूसरा पिलर है उस पर ये इंस्क्रिप्शन है मेजर रॉक पिलर एडिक्ट वो लिखा हुआ है। इसके अलावा दो जो मेजर पिलर एडिक्ट है, एक तो दिल्ली वाला टोपारा जो कि ओरिजिनली टोपारा में लोकेटेड था, इसमें सात हैं, बाकी सब जगह छः पिलर एडिक्ट है, यहाँ पर सात हैं। वहीं कांधार में जो है, कांधार में कांधार में केवल और केवल सातवां मिलता है, केवल और केवल सेवन का ग्रीक में ट्रांसलेशन वहां पर हमें मिलता है। कहाँ पर? कांधार में।
अब हम बात कर लेते हैं अशोका की Pillar Art के बारे में, जो पिलर सबसे इंपॉर्टेंट है, स्पेशली UPSC में आर्ट एंड कल्चर के पर्सपेक्टिव से। प्री में तो देखो फैक्ट आते हैं, पर मेंस में एनालिसिस आती है और बहुत इंपॉर्टेंट होती है। क्या क्या उसके फीचर्स थे वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट आते हैं। अशोकन जो पिलर है वो किसी कंस्ट्रक्शन का पार्ट नहीं है, वो अपने आप में एक freely developed free standing pillars हैं, यानी कि किसी बिल्डिंग को सहारा देने के लिए नहीं बनाया गया है, उनको कुछ स्पेशल पर्पज़ के लिए अलग से फ्रीली बनाया गया है, तो वो एक तरीके से फ्री स्टैंडिंग पिलर्स हैं। दूसरा कि जो ये ऐसा मानते हैं कि जो ये अशोकन पिलर हैं ये वर्ल्ड की एक्सेस मुंडाई को रिप्रेजेंट करते हैं। हमने पहले बात की है कि जो अशोकन पिलर्स हैं इन पे जो एडिक्ट मिलते हैं वो छः का सेट मिलता है, केवल और केवल डेवल डेली टोपारामा में सात का सेट मिलता है। इसके अलावा हमें रुमेनदेई और निगाली सागर में हमें कमेमोरेटिव इंस्क्रिप्शन मिलते हैं। वहीं सांची, इलाहाबाद और सारनाथ में हमें स्कीज्म एडिक्ट भी देखने को मिलता है। पिलर पे एडिक्ट मतलब इनके ऊपर लिखवाया गया है, ये जो एरिया है ना ये वाला, इस वाले एरिया पे इंस्क्राइब किए गए हैं ये इंस्क्रिप्शन। ये आप पिलर इस मैप में इमेज में देख सकते हो, ये वैशाली का एडिक्ट पिलर पिलर है, इसके ऊपर लाइन का कैपिटल है। जो पिलर है ऐसा नहीं कि सारे पिलर में इंस्क्रिप्शन है, जैसा कि हमने बात की है, रामपुरवा और वैशाली और कोसाम पिलर, इन तीनों में कोई इंस्क्रिप्शन नहीं है। इसके अलावा एक इंटरेस्टिंग बात है कि जो कोसाम का पिलर है उसमें कोई कैपिटल भी नहीं है, जो ऊपर वाली जो है ना इसमें कोई नहीं, खाली पड़ा है वो। जो ये अशोका के जो पिलर्स हैं ये चुनार में इनको बनाया गया है, वहाँ पर इनको पूरी तरीके से तैयार करके जिस जगह पर इनको स्टेब्लिश करना था या स्थापित करना था वहाँ इनको ट्रांसपोर्ट करके स्थापित किया गया है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो अशोका के जो पिलर्स हैं ये मोनोलिथ्स हैं, यानी कि सिंगल स्टोन से इनको कर करके बनाया गया है, मल्टीपल स्टोन जोड़े नहीं गए, केवल सिंगल स्टोन को जोड़ा और उससे सिंगल स्टोन से इसको काटा गया है और बना दिया गया है। ठेठ यहाँ नीचे से लेकर ठेठ कैपिटल तक पूरा एक स्टोन का है ये, कोई जॉइंट नहीं है इसमें। ये जो अशोकन पिलर्स हैं इनका जो सरफेस है बहुत ही लस्टरस और पॉलिश्ड है, क्योंकि पॉलिश्ड इसलिए है क्योंकि इनको इंस्क्रिप्शन, इनके ऊपर इंस्क्रिप्शन लिखने के लिए इनको बनाया गया था, तो इंस्क्रिप्शन के लिए बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट सरफेस चाहिए, तो इसलिए इनको लस्टर सरफेस का डिज़ाइन दी गई थी। अशोकन पिलर है, इनमें कोई बेस नहीं है, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है, there is no base in Ashokan inscriptions, कोई बेस यूज नहीं किया गया, बिना बेस के इनको बनाया गया है। और जो इनकी जो सेफ्ट है यानी कि जो पिलर है, जो नीचे वाला एरिया है, ये वाला, ये वाला, ये, ये वाला, ये देखेंगे आप नीचे चौड़ा है, फिर धीरे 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 ऊपर जाते हैं ना तो सकड़ा होता जाता है। तीसरी चीज़ की जो, जो नीचे वाला पिलर है और जो ऊपर जो कैपिटल है, इसको जॉइंट करने के लिए एक बेल कैपिटल का यूज़ किया गया है, जो कि एक इन्वर्टेड लोटस की तरह दिखता है। ये जो है ना, ये इसको बोलते हैं बेल कैपिटल। इसके ऊपर जो ये है ये है अबेकस, और इसके ऊपर जो ये है ये है कैपिटल।
ये हमने देखा है कि अबेकस है, अबेकस कुछ जगह पे हमको स्क्वायर मिलता है और कुछ जगह पर हमको सर्कुलर मिलता है। इसके ऊपर तो फिर फाइनली कैपिटल रखी होती है, अलग अलग जगह पर अलग अलग कैपिटल मिलती है। कुछ जगह लाइन मिला है, कुछ जगह चार लाइन मिले एक दूसरे की तरफ पीठ पीठ करके खड़े हुए, कुछ जगह पर हमें एलिफेंट मिला है, तो अलग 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 जगह अलग अलग कैपिटल मिली है। अब ये मैंने टेबल बना दी है, इंपॉर्टेंट जो पिलर्स हैं उन पर क्या कैपिटल यूज़ की गई है। वैशाली के और लोरिया नंदनगढ़ में लाइन कैपिटल है, वहीं रामपुरवा में बुल का कैपिटल है, संकीसा में एलिफेंट का कैपिटल है। सांची में देखें तो चार लाइन जो है, जो सारनाथ वाला अपना जो अशोका का स्तंभ स्तंभ है, अशोक स्तंभ, उसमें चार लाइन है, वो सब दोनों सारनाथ में भी वैसा ही मिला है। सांची और सारनाथ में भले ही क्वाड्रपल लाइंस मिले हैं, पर इनमें थोड़ा सा डिफरेंस है जो कि हम अगली स्लाइड में देखेंगे। ये आप देख लीजिए, ये जो है वैशाली का कैपिटल है, ये वाला जो है ये रामपुरवा बुल है, ये वाला जो ये है ये अपना संकीसा का एलिफेंट कैपिटल है। सांची और सारनाथ के पिलर में क्या डिफरेंस है? सांची और सारनाथ के पिलर में इस तरीके से चार लाइन यूज़ किए गए हैं, बनाए गए हैं। देखिए चार लाइन यहाँ पर भी है, सांची वाला ऊपर, ये सांची का है और ये सारनाथ का है। परंतु आप देख सकते हैं कि जो सांची का जो अबेकस है इसमें कोई भी किसी प्रकार का एनिमल यूज़ नहीं किया गया है, इसमें केवल पैकिंग गूज है, यानी कि डिज़ाइन बनी हुई है, अंदर गाड़े के डिज़ाइन बनाई गई है। वहीं जो सारनाथ वाला जो अबेकस है उसमें आप देखोगे चार एनिमल हैं, elephant, horse, lion and bull. ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि जो सारनाथ का पिलर है उसमें जो कैपिटल है उसके अबेकस में कि कौन कौन से एनिमल है, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और इनको जो क्या है, इनको जो चारों एनिमल को सेपरेट किया गया है एक व्हील से। अब ये व्हील है, इसमें कितने फुट, कितने चक्रास है, ट्वेंटी फोर चक्रास है। वहीं जो बुद्धिस्ट जो व्हील है उसमें कितने चक्रा होते हैं, उसमें एट स्पोक होते हैं, और इसमें कितने स्पोक हैं, चौबीस स्पोक हैं सारनाथ वाले में। ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो इस तरीके से हमने Ashokan Inscriptions किस कितने प्रकार के होते हैं, क्या उसके बेसिक फीचर्स है वो देख लिए। अशोकन जो Pillar Art है उसके क्या बेसिक पिलर के क्या फीचर्स होते हैं, किस तरीके से उसका डिज़ाइन होता है, वो हमने भी इसमें वीडियो में देख लिया। इसके अलावा क्या अलग-अलग जगह किस प्रकार से कौन-कौन से कैपिटल मिले हैं, किस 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 तरीके से अलग-अलग जगह कौन-कौन से इंस्क्रिप्शंस मिले हैं, उस तरीके से हमने पिलर और Ashokan Inscriptions के बारे में देख लिया। मेरे साथ इस वीडियो में जुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much.